हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज मैं आपके लिए instant burfi की रेसिपी लेके आई हूँ जो बिना गैस जलाए बनाएँगे। इसके लिए मैंने जार में चीनी और हरी इलायची को डाल करके उसे बारीक पीस लिया है। हम इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। यहाँ मैंने वाइट ब्रेड यूज़ किया है और अब इसके हम ब्राउन पोर्शन को कट करके निकाल देंगे। ये प्रोसेस आपको सारे ब्रेड के साथ करना है। ये ब्राउन पोर्शन को फेंकेंगे नहीं, आप इसका ब्रेड क्रम्स भी बना सकते हैं। अब सारे ब्रेड्स को हम तोड़ करके जार में ट्रांसफ़र कर देंगे और इसे पीस लेंगे। इसका पाउडर बनाना है हमें। तो आप देख सकते हैं हो गया, मैंने इसका पाउडर बना लिया। इस पाउडर को अब हम चीनी वाले बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब इसमें एक कप मिल्क पाउडर हम डाल देंगे। आप कोई भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। और अब इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है। तो अब मैंने यहाँ पे आधा कप जितना दूध की मलाई ली है। ये फ्रेश दूध की मलाई है। और अब हम इसे थोड़ा-थोड़ा डाल करके इसका एक डो तैयार करेंगे और साथ में मिक्स करते जाएँगे। और आपको ये ध्यान रखना है, इसमें कोई भी लम्स नहीं होने चाहिए। थोड़ा-थोड़ा डालते जाएँ, इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते जाएँ, कोई लम्स ना रहे, बस इस बात का ध्यान रखें। यहाँ अब सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई है। तो आप देख सकते हैं डो हमारा थोड़ा चिपचिपा ही गीला सा बनेगा। बिल्कुल हमें इसी तरीके का चाहिए था, क्योंकि कुछ देर आप इसे छोड़ देंगे तो आप देखेंगे कि ये ठीक हो जाएगा। तो अब हम इसे साइड रख देते हैं और इसे सेट होने के लिए मैंने केक टिन का यूज़ किया। आप जिसमें सेट करना चाहे उसकी बहुत अच्छे से घी से ग्रीसिंग कर लें, ऑयल यूज़ ना करें। यहाँ पे घी आपको यूज़ करना है। अच्छे से मैंने पैन की ग्रीसिंग कर ली। इसके अंदर मैंने बटर पेपर डाला है। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो व्हाइट पेपर भी आप यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे। और उसकी भी बहुत अच्छे से ग्रीसिंग कर ले ताकि ये भी आसानी से अलग हो जाए। तो सारी चीज़ें अच्छे से हो गई है, मैंने ग्रीसिंग कर लिया है। तो अब हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे बर्फ़ी के बैटर को और आप देख सकते हैं कि ये थिक भी हो गया है। अब सारे बर्फ़ी को इसमें ट्रांसफ़र करके इसे हम अच्छे से लेबल कर देंगे, फैला देंगे चारों तरफ से और बराबर कर देंगे। अब इसे हम एक घंटे के लिए फ्रीज में डाल देंगे। नीचे वाले पोर्शन में आपको रखना है, फ्रीजर में नहीं रखना है, इस बात का ध्यान रखेंगे। और अब हम इसे एक घंटे के बाद निकालेंगे फ्रीज से और बटर पेपर से इसे अलग कर लेंगे। मैंने अलग कर लिया है। अब हम इसमें मैंने चांदी का वर्क लगाया है, आप चाहे तो ये प्रोसेस स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पे आप ड्राई फ्रूट्स चॉप करके लगा दीजिए।
और थोड़ा सा इसे दबा दें ताकि ये इसके साथ सेट हो जाए। तो मैंने लगा दिया है, आप अपने पसंद के शेप में छोटा बड़ा आप कट कर सकते हैं। और ये बर्फ़ी मैंने बिना गैस जलाए बताई है, बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। तो उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। आप इस मिठाई को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी होता है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन तो ज़रूर टैप करें ताकि easy tips और रेसिपीज़ हम आपके लिए हमेशा लाते रहें। धन्यवाद।